हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करेंगे एक अपकमिंग आईपीओ जो कि 15 जनवरी से लेकर 17 जनवरी के बीच में ओपन रहेगा, मेडी असिस्ट हेल्थ केयर का आईपीओ। तो सबसे पहले हम इस वीडियो के अंदर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम देखेंगे, इससे हमें लिस्टिंग गेंस का अंदाजा हो पाएगा। फिर इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में जानेंगे, मतलब ये कंपनी क्या काम करती है, कौन से सेक्टर की कंपनी है, फ्यूचर कैसा रह सकता है। फिर इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स के बारे में जानेंगे, मतलब कंपनी प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग कंपनी है, और अपने जो भी पीयर कंपटीटर्स वगैरह हैं उनसे सस्ती है या महंगी कंपनी है। फिर इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में जानेंगे और अंत में हम जानेंगे कि क्या इस आईपीओ में हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सारी चीज़ें हम क्लियर करेंगे, लॉन्ग टर्म के हिसाब से करें या लिस्टिंग गेंस के हिसाब से, सारी चीज़ें क्लियर करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो सबसे पहले अगर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम देखते हैं तो पचास रुपये पर शेयर, फिफ्टी रुपीज़ पर शेयर, पैंतीस मतलब थर्टी फाइव शेयर्स का ये लॉट है। तो सत्रह सौ पचास, एक हज़ार सात सौ पचास रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज ट्वेल्व मतलब बारह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो अभी डिमांड जो है मिनिमम जो हमारा क्राइटेरिया रहता है बीस परसेंट का, उससे तो कम चल रही है, क्योंकि क्या होता है कि बाद में अगर ऊपर नीचे हो जाए थोड़ा बहुत, अगर मार्केट में अप्स एंड डाउन आ जाए तो हो सकता है और जीएमपी के अंदर गिरावट हो सकती है। तो बीस परसेंट का हम मार्जिन लेके चलते हैं। तो अभी तो जीएमपी के अनुसार डिमांड कम है। बाकी अगर इसकी एंकर लिस्ट देखें तो एंकर लिस्ट अच्छी आई है, तीन सौ इक्यावन करोड़ रुपए जुटाए गए हैं एंकर लिस्ट के द्वारा, जिसके अंदर अगर एफ I I के अंदर अगर बात करें तो नोमुरा, गोल्डमैन सैक्स, एच एस बी सी और भी काफ़ी बड़े एफ I I का नाम शामिल है। और अगर बात करें इंडियन म्यूचुअल फंड्स और इंश्योरेंस कंपनीज के अंदर तो H D F C mutual fund, Kotak, Bandhan mutual fund, Tata mutual fund जैसी बड़ी कंपनीज और उसके अलावा S B I life insurance, Aditya Birla life insurance जैसी बड़ी बड़ी कंपनीज शामिल है। तो इसकी एंकर लिस्ट काफ़ी बढ़िया कह सकते हैं, मतलब दस में से आप सात साढ़े सात जैसी रेटिंग कर सकते हैं। फिर दोस्तों बात करें इस कंपनी की डिटेल्स के बारे में, मतलब ये कंपनी क्या काम करती है। तो इस कंपनी का पूरा नाम है Medi Assist Healthcare Services और ये कंपनी सन 2002 के अंदर इनकॉर्पोरेट हुई थी। करीब करीब 21 मतलब 21 इयर्स पुरानी कंपनी है। मतलब अब तो अच्छा एक्सपीरियंस भी हो गया होगा इसको अपने सेक्टर के अंदर। और ये कंपनी हेल्थ टेक और इंश्योरेंस टेक कंपनी है। अब एक्चुअली मैं आपको समझा देता हूं कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, एक तो इंश्योरेंस कंपनीज होती है जैसे S B I life insurance वगैरह है, H D F C life insurance, ऐसे इंश्योरेंस कंपनीज होती है। और उसके अलावा इंश्योरेंस लेने वाले पॉलिसी होल्डर्स होते हैं, जैसे हम जैसे क्लाइंट या कस्टमर जो हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह खरीदते हैं। तो उन दोनों के बीच में एक मीडिएटर होता है जो मतलब उनका क्लेम सेटलमेंट वगैरह करवाता है, कुछ कैशलेस वगैरह या हॉस्पिटल में कुछ ज़रूरत रहती है, जो भी फॉर्मेलिटीज़ वगैरह करनी होती है, तो वो बीच में होता है एक मीडिएटर, मतलब एक ब्रिज के टाइप आप उसको बोल सकते हैं। तो वो मेडी असिस्ट का काम है।
तो सिंपल भाषा में आपको समझ में आ गया कंपनी क्या काम करती है। अब इसके अंदर क्या होता है कि क्लेम सेटलमेंट है, कैशलेस वगैरह करवाना है किसी भी हॉस्पिटल या लेबोरेटरी वगैरह में, मतलब जो भी पॉलिसीज के अंदर जो भी सारी सुविधाएं हैं, जो लिखी हुई सुविधाएं हैं, वो कस्टमर को दिलवाना। और इसके अलावा जो भी बड़ी बड़ी इंश्योरेंस कंपनीज हैं उनको हॉस्पिटल, लेबोरेटरीज या क्लाइंट्स वगैरह से, मतलब उनका जो नेटवर्क होता है उनसे जोड़ना, ये इसका काम है। तो ये थर्ड पार्टी इंश्योरेंस एडमिनिस्ट्रेटर है, मतलब टीपीए का काम करती है। सिंपल भाषा में आपको समझ में आ गया होगा। मतलब इंश्योरेंस कंपनी से भी इसका काम रहता है और जो इंश्योरेंस पॉलिसी लेते हैं कस्टमर्स उनसे भी इसका काम रहता है, मीडिएटर के टाइप है। और अगर इसके मार्केट शेयर की बात करें तो 14.8% रिटेल हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर इसकी मार्केट शेयर है और 41.71% की ग्रुप हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर इसका मार्केट शेयर है। और भी कई सारी कंपनीज टीपीए का काम करती है। और इसको क्या है कि कमाई कहाँ से होती है, तो इंश्योरेंस जो कंपनीज होती है वहाँ से उसको कमीशन के रूप में कमाई मिलती रहती है, 2 से 4%, 5% के आसपास जो भी उनका होता होगा वो कमीशन के रूप में इनकी कमाई होती होगी। और इंडिया की और वर्ल्ड वाइड जो भी कंपनीज है इंश्योरेंस, 36 इंश्योरेंस कंपनीज से इसका टाई अप मतलब कोलैबोरेशन है। और पूरे इंडिया के अंदर 32 स्टेट्स और नौ सौ सड़सठ सिटीज़ के अंदर 14,000 हॉस्पिटल्स का नेटवर्क है। तो बढ़िया बात है। और उसके अलावा 141 कंट्रीज के अंदर अपने कस्टमर्स को सुविधा वगैरह प्रोवाइड करवाता है। मतलब ये नहीं कि इसका बिजनेस बाहर अदर कंट्रीज में, इसका बिजनेस इंडिया के अंदर ही है, पर अदर कंट्रीज को ये अपनी सर्विसेज वहां भी प्रोवाइड करवा सकता है। मतलब जैसा मैंने इनका इंटरव्यू सुना था उसके अंदर मैंने ये चीज़ सुनी थी। तो कंपनी का बिजनेस यूनिक है, न्यू एज बिजनेस है, मतलब नई टाइप का बिजनेस आ रहा है जो। और उसके अलावा बात करें अभी हेल्थ इंश्योरेंस के अंदर, इंडिया के अंदर 16% लोगों ने हेल्थ इंश्योरेंस ले रखा है, मतलब ऐसा अनुमान है। और आने वाले टाइम में ये हेल्थ इंश्योरेंस लेने वालों की लोगों की संख्या धीरे धीरे करके बढ़ेगी। और आने वाले कुछ सालों में, मतलब आप मान के चलिए 2030 2040 तक धीरे धीरे मैंडेटरी भी हो जाएगा। मतलब अगर विदेशों में बात करें जो मतलब डेवलप्ड कंट्रीज है वहाँ पर तो मैंडेटरी है हेल्थ इंश्योरेंस वगैरह, लाइफ इंश्योरेंस। तो इंडिया के अंदर भी ये धीरे धीरे करके मैंडेटरी भी होने वाला है। तो स्कोप तो है, तो ग्रोथ का स्कोप तो इसके अंदर नजर आ रहा है। और देखिए इस सेक्टर के अंदर कंपटीशन भी होगा क्योंकि ये मीडिएटर टाइप है, कमीशन बेस्ड काम करती है। तो फिलहाल के लिए अभी तो देखें, अभी तो सेक्टर इसका अच्छा नजर आ रहा है। तो ये हो गई कंपनी की डिटेल, सेक्टर अच्छा है। अब इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स जान लेते हैं। 2021 से 2023 तक दिए गए हैं इसके फाइनेंशियल्स। तो अगर इसके एसेट्स देखें 2021 से 2023 तक साल दर साल बढ़े हैं। और उसके रेवेन्यू को देखें तो रेवेन्यू के अंदर भी साल दर साल हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। इसका रेवेन्यू 345 करोड़ रुपए से 519 करोड़ रुपए हुआ है। और इसका प्रॉफिट वो भी साल दर साल उसके अंदर ग्रोथ देखने को मिल रही है, 38 करोड़ से 75 करोड़ रुपए के आसपास हुआ है इसका प्रॉफिट। और अगर प्रॉफिट मार्जिन निकालते हैं तो इस साल का करीबन 15% के आसपास प्रॉफिट मार्जिन निकल कर आता है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी इसकी नेटवर्थ बढ़ी है, इसके हाथ में रिजर्व कैश 102 करोड़ रुपए के हैं और पूरी डेट फ्री कंपनी है। तो फाइनेंशियली स्ट्रांग नजर आ रही है। बाकी इसका earnings per share, return on net worth हर साल बढ़ा है। अभी रिटर्न ऑन नेटवर्थ 19.6% का है और इसका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड मतलब आर ओ सी करीबन 25% के आसपास की, तो ये भी काफ़ी अच्छी है। फिर दोस्तों इसका पी मतलब प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो 38.60 का निकल कर आता है। तो मुझे लगता है कि अभी कंपनी स्मॉल कैप कंपनी, छोटी कंपनी है, अभी शुरुआत है, तो मुझे पी अगर लग रहा है कि थोड़ा सा वैल्यूएशन जो है महंगी नज़र आ रही है, सस्ती वैल्यूएशन नज़र नहीं आ रही है। मुझे लगता है कि भाई 20 से 22 के पी मल्टीपल पर हो तो ठीक है। वैसे इसका कोई पीयर कंपटीटर तो नहीं है, अभी लिस्टेड कोई पीयर्स नहीं है, पर मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई थोड़ी सी महंगी वैल्यूएशन है। और आजकल लोग भी अट्रैक्ट उसी आईपीओ के अंदर ज़्यादा होते हैं जिसकी वैल्यूएशंस वगैरह बहुत ही रीजनेबल होती है। तो ये हो गए इसके फाइनेंशियल्स और फंडामेंटल्स। तो फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रांग है, फंडामेंटली भी स्ट्रांग है, पर वैल्यूएशंस थोड़ी सी हाई नज़र आ रही है। फिर दोस्तों इस आईपीओ की डिटेल्स के बारे में बात करें तो 15 से लेकर 17 जनवरी के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा। तीन सौ सत्तानवे से लेकर चार सौ अठारह रुपये के बीच में इसका प्राइस बैंड रखा गया है। पैंतीस मतलब थर्टी फाइव शेयर्स का ये लॉट है और इसका टोटल इश्यू साइज है ग्यारह सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का। पूरा का पूरा ओ एफ एस है, मतलब कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं वो अपनी हिस्सेदारी सेल करके निकल रहे हैं, करीबन बाईस परसेंट की हिस्सेदारी सेल करेंगे। ये तो सबसे बड़ा मुझे नेगेटिव पॉइंट लगा, क्योंकि देखिए जब भी प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी सेल करके निकलते हैं तो लोगों को क्या लगता है कि भाई प्रमोटर्स को अपनी कंपनी पर भरोसा नहीं है क्या, क्योंकि आने वाले टाइम में अगर ग्रोथ करेगी तो प्रमोटर्स को ही फायदा होने वाला है, तो कम प्रमोटर्स जो है सेल करके क्यों निकल रहे हैं भाई, थोड़ा बहुत हिस्सा सेल करते हैं। अभी देखिए आईपीओ के बाद पैंतालीस परसेंट की हिस्सेदारी रह जाएगी प्रमोटर्स की, मिनिमम मेरे हिसाब से इक्यावन परसेंट होनी चाहिए प्रमोटर्स की हिस्सेदारी, तो ये थोड़ी सी कम लग रही है। ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा मुझे इस कंपनी का। फिर इसकी लिस्टिंग डेट है बाईस जनवरी को। तो ये थे पूरी आईपीओ की डिटेल्स। अब दोस्तों सबसे मेन सवाल ये आता है कि क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। उससे पहले दोस्तों आपके पास या आपके फैमिली मेंबर्स में किसी के पास डीमेट अकाउंट नहीं है आईपीओ अप्लाई करने के लिए, तो बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। सबसे पहले बात करें लिस्टिंग गेन्स के हिसाब से क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो देखिए अभी तो जीएमपी कम चल रही है, दस से बारह परसेंट के आसपास चल रही है, ज़्यादा अभी जीएमपी नहीं है। तो मिनिमम क्राइटेरिया हमारा बीस परसेंट होता है, तो अभी हमें पहले दिन का सब्सक्रिप्शन वगैरह देखना चाहिए, उसके बाद डिसीजन वगैरह बनाना चाहिए। बाकी इसकी एंकर लिस्ट देखें तो एंकर लिस्ट अच्छी आई है, एफ I Is के अंदर भी कुछ बड़े नाम शामिल है और डी I Is मतलब डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के अंदर भी कुछ बड़े नाम शामिल है। तो एंकर लिस्ट तो ठीक नज़र आ रही है, मतलब मैंने आपको बताया दस से सात रेटिंग दे सकते हैं। फिर लॉन्ग टर्म के हिसाब से बात करें, लॉन्ग टर्म के हिसाब से इसके पॉजिटिव्स नेगेटिव्स दोनों ही देख लेते हैं। तो पॉजिटिव्स के अंदर सबसे पहले देखें तो सेक्टर इसका बढ़िया है, नई मतलब जनरेशन का बिजनेस है और आने वाले टाइम में इसकी ग्रोथ भी हो सकती है। बाकी कंपनी फाइनेंशियली और फंडामेंटली भी स्ट्रांग नजर आ रही है। और उसके अलावा ये अपने आप में पहली कंपनी लिस्ट होने जा रही है, ये इसके लिए बेनिफिट हो जाता है, मतलब अपने सेक्टर की पहली कंपनी है। हालांकि विदेशों में तो ऐसी खूब कंपनियां लिस्टेड है, पर इंडिया के अंदर ये पहली कंपनी लिस्ट होने जा रही है। फिर नेगेटिव में क्या है, नेगेटिव में मुझे सबसे नेगेटिव पॉइंट लगा इसका पूरा का पूरा ऑफर फॉर सेल है, मतलब प्रमोटर्स अपनी हिस्सेदारी सेल कर रहे हैं और अपनी जो ये प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है इक्यावन परसेंट से नीचे लेके आ रहे हैं। ये सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा, मिनिमम इक्यावन परसेंट रखनी चाहिए। दूसरा, इसकी वैल्यूएशंस थोड़ी सी और सस्ती होती तो मुझे लगता है और बढ़िया बात होती इस आईपीओ के लिए। तो ओवरऑल कंपनी सेक्टर वाइज थोड़ा अट्रैक्ट कर रही है, उसके अलावा एंकर लिस्ट भी अच्छी आई है, तो इस हिसाब से थोड़े पॉजिटिव्स ज़्यादा नजर आ रहे हैं, नेगेटिव है पर थोड़े से कम है।
तो कंपनी अट्रैक्टिव है, नज़र बनाए रखी जा सकती है। तो पहले या दूसरे दिन का सब्सक्रिप्शन देखें, मार्केट का सेंटीमेंट देखें, उस बेसिस पर आप डिसीजन बनाएं। बाकी मैं फाइनल डिसीजन का वीडियो और उसके अलावा बाकी सारे वीडियोस आपको देता रहूंगा, पहले दिन का सब्सक्रिप्शन, जीएमपी पर अपडेट वगैरह आपको देता रहूंगा। इसीलिए हमसे जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर दबा के रख लीजिए। Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। मैं भी अभी आगे डिसीजन लूंगा कि भाई मार्केट के अंदर इसका मूड माहौल कैसा रहता है, उस बेसिस पर मैं डिसीजन बनाऊंगा। बाकी कंपनी नो डाउट अट्रैक्टिव नजर आ रही है। तो ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।